कुरुक्षेत्र की धरती से बहुत पुराना नाता है, लेकिन संयोग ये बन रहा है कि आप लोगों से शायद मैं पहली बार मुखातिब हो रहा हूँ, मिल रहा हूँ। दो दिन से अपनी ये बैठक विश्व हिंदू परिषद हरियाणा प्रांत की पूज्य स्वामी ज्ञानानंद जी के इस आश्रम में चल रही है। एक विशेष दौर है जिस दौर से विश्व हिंदू परिषद गुजर रही है और इस दौर में होने के कारण से यह बैठक बड़ी महत्वपूर्ण हो जाती है। विश्व हिंदू परिषद की स्थापना को 60 वर्ष पूरे होने जा रहे हैं। जन्माष्टमी 2023 से जन्माष्टमी 2024 तक हम विश्व हिंदू परिषद का षष्ठी पूर्ति वर्ष मना रहे हैं। संपूर्ण देश में बहुत बड़े-बड़े लक्ष्य तय किए जा रहे हैं और पिछले एक वर्ष में जो परफॉर्मेंस रही है कार्यकर्ताओं की, उसको देखकर साफ लगता है कि हम उन लक्ष्यों को पार करेंगे और एक मजबूत हिंदू समाज बनाने में विश्व हिंदू परिषद सफल होगा। अभी हमने विश्व हिंदू परिषद की रिकॉर्ड मेंबरशिप पूरे देश में की है। लगभग 75 लाख लोग सक्रिय तौर पर विश्व हिंदू परिषद से जुड़े हैं। जन्म शताब्दी वर्ष में हमारा टारगेट 1 करोड़ का है। इसी तरह से हरियाणा के अंदर भी बहुत बड़े लक्ष्य इस बैठक में तय किए। हरियाणा में विश्व हिंदू परिषद ने कई प्रकार की उपलब्धियां प्राप्त की हैं। मेवात में हिंदू का जीना मुश्किल था, अब उसी मेवात के अंदर हिंदू स्वाभिमान से रहता है। अब हमारी लड़कियों को उठाना, उनके साथ छेड़खानी करना, ये लगभग बंद हो गया है। गौ हत्या का तो वो विचार भी नहीं कर सकते। माइनॉरिटी में होते हुए भी विश्व हिंदू परिषद के प्रयास से आज मेवात में हिंदू समाज मजबूत हो गया है। खुले में नमाज संपूर्ण विश्व के लिए चुनौती है। जब चाहे हाईवे को जाम कर देंगे, जब चाहे रेलवे की पटरी को जाम कर देंगे, बच्चों का स्कूल जाने की बसों को रोक देंगे, मरीजों की एम्बुलेंस को रोक देंगे और दुनिया को नहीं समझ में आ रहा था बचने का रास्ता क्या है। ये रास्ता हरियाणा ने दिखाया। गुरुग्राम से यह अभियान शुरू हुआ। हमें नमाज से दिक्कत नहीं है, हमें मस्जिदों से दिक्कत नहीं है, लेकिन खुले में नमाज करोगे तो निश्चित तौर पर किसी भी सभ्य समाज को परेशानी होगी। तो इसलिए मैं समझता हूं कि एक मजबूत संगठन के रूप में विश्व हिंदू परिषद हरियाणा की एक पहचान बनी है और हरियाणा सरकार ने जो धर्मांतरण विरोधी कानून बनाया है और उसको लागू कराया है, उसके लिए विश्व हिंदू परिषद हरियाणा सरकार का धन्यवाद देती है। और इस कानून का सहारा लेकर हम संपूर्ण हरियाणा को धर्मांतरण मुक्त बनाएंगे। कोई ईसाई मिशनरी या मुल्ला मौलवी अब धर्मांतरण नहीं कर सकेगा, यह संकल्प इस बैठक में लिया गया। संगठन के विस्तार के लिए यह तय किया गया कि इस समय हरियाणा के अंदर छियासठ सौ गांव हैं लगभग, हम 6000 गांव तक विश्व हिंदू परिषद की यूनिट बनाएंगे। हर गांव तक बजरंग दल, दुर्गा वाहिनी और विश्व हिंदू परिषद पहुंचे, जिससे चाहे वो नशे की चुनौती हो, चाहे वो धर्मांतरण की चुनौती हो, उसका जवाब दे सके और युवा पीढ़ी को संस्कार युक्त कर सके। पूरे देश हरियाणा के अंदर लगभग 2700 ब्लॉक्स हैं, जिनको हम लोग खंड कहते हैं। उन सब खंडों को षष्ठी पूर्ति वर्ष तक हम विश्व हिंदू परिषद और बजरंग दल की इकाई से युक्त करेंगे और एक नए हरियाणा का निर्माण जो स्वाभिमान से युक्त होगा, जहां कोई धर्मांतरण नहीं होगा, ऐसा करने का संकल्प इस बैठक में लिया गया। कल पूरे प्रदेश के कार्यकर्ताओं को ब्रह्म सरोवर पर आरती के कार्यक्रम में ले, ले गए थे। उन अधिकांश लोगों के लिए यह एक नवीन अनुभव था। अभी तक प्रसिद्ध थी अयोध्या की आरती, सरयू की प्रसिद्ध थी काशी में गंगा की आरती, मां नर्मदा की आरती, लेकिन कल का यह दृश्य देखकर कार्यकर्ताओं का कहना था, ये आरती किसी भी मायने में किसी अन्य आरतियों से कम नहीं है। इसके लिए हम लोग कुरुक्षेत्र डेवलपमेंट बोर्ड और हरियाणा सरकार दोनों को साधुवाद देते हैं, बधाई देते हैं। ये उत्तम प्रयास उन्होंने किया और ये तीर्थ क्षेत्र का एक तीर्थ क्षेत्र के रूप में विकास किया, ये हम सब के लिए गौरव का विषय है। अब आप लोगों को कुछ पूछना है तो पूछ सकते हैं।
तो अभी क्या स्थिति है सर वर्तमान में अपने प्रदेश में, जो आपने कहा कि 6000 गांवों तक हम यूनिट बनाएंगे, तो अभी क्या स्थिति है वर्तमान में?
अभी हमारे लगभग साढ़े तीन हजार गांव तक इकाइयां हैं।
और कितने सदस्य हैं सर
हरियाणा में कितने सदस्य बने हैं जी इस बार?
एक लाख पचासी हजार नए बने।
एक लाख पिचासी हजार नए सदस्य जुड़े हैं।
और पुराने टोटल
सब मिलाकर हितचिंतक दो लाख से ऊपर हैं।
कुरुक्षेत्र में तो काफ़ी कम है यहाँ कुछ लोग ही दिखाई देते हैं फ़िलहाल तो।
कुछ जिलों में कमजोर हैं, कुरुक्षेत्र गांव के अंदर हम बड़े मजबूत हैं और कुरुक्षेत्र में लोग दिखाई कम देते हैं लेकिन हैं बहुत ज़्यादा, क्योंकि 6800 तो इन्होंने अभी मेंबर बनाए हैं। और यहाँ का विश्व हिंदू परिषद हरियाणा के मजबूत विश्व हिंदू परिषद में से है, तो अभी काम कर रहे हैं, बहुत जल्दी दिखेंगे भी।
सर आपने जैसे नशे की बात की है, आपने नशे की बात की या गो हत्या की बात की, गो हत्या में निसंदेह कमी आई है, काफ़ी कमी आई है, लेकिन सड़कों पर जो बेसहारा गोवंश
बागेश्वर धाम।
बहुत घूम रहा है।
बहुत ज़्यादा घूम रहा है, आए दिन दुर्घटनाओं का कारण बन रहा है, उस सरकार कहीं ना कहीं दावों के अनुरूप कामयाब नहीं हो पा रही।
यानी गौशाला वगैरह का बहुत ज़रूरी है।
उसको लेकर जो है कोई विश्व हिंदू परिषद इस।
ये काम सरकार और समाज दोनों का मिलकर है। गौ हत्या रुकी है, इसमें कोई दो राय नहीं, आपने स्वयं स्वीकार किया है, लेकिन गायें लावारिस ना फिरें, ये जिम्मेदारी समाज की भी है। इसलिए हमने अपील की है समाज से, ये परंपरा बंद करनी चाहिए कि दिन में गाय को छोड़ दिया और सुबह और शाम दूध के समय गाय को बुला लिया। दूसरा कारण है गौशालाओं की कमी। हम गौशालाओं का अधिक से अधिक निर्माण करें। विश्व हिंदू परिषद ने तय किया है कि हम हर ब्लॉक में एक नई गौशाला और खोलें, जिसके कारण से ये समस्या खत्म हो सके। और हरियाणा सरकार से हमने एक योजना रखी है जिसको हम कहते हैं गौ अभयारण्य। जंगल का ऐसा क्षेत्र विकसित किया जाए जिसके अंदर गायें निर्भय होकर घूम सकें। सरकार और समाज मिलकर ऐसी गायें या ऐसा गौवंश जो बेसहारा है उनको हम वहां पहुंचाएं। गौशालाओं में रखने की एक सीमा है, तो इसलिए वो गौवंश वहां पर जाए। सरकार ने एक सैद्धांतिक सहमति व्यक्त की है, उम्मीद है इस योजना से भी आगे बढ़ेंगे।
आपके गऊ।
तीसरा एक काम हमने और किया है, गाय को लोग लावारिस क्यों छोड़ते हैं? क्योंकि गाय की उपयोगिता नहीं ध्यान में आती। केवल दूध देना ही गाय का काम नहीं है। गौवंश का गोबर, गौवंश के मूत्र से बनने वाली औषधियां या अन्य प्रकार के कीटनाशक जो खेती के लिए बहुत उपयोगी हैं, ऑर्गेनिक खेती, इन सबका किस प्रकार से प्रसार हो सके, विश्व हिंदू परिषद इसके लिए भी प्रयासरत है। और जिन प्रांतों में हमने सफलता हासिल की है, पड़ोस में लगते हुए हिमाचल प्रदेश, वहाँ बड़ी संख्या में ऑर्गेनिक खेती होती है जो गोबर से बनने वाली खाद से होती है। वहाँ पर आवारा फिरने वाला गौवंश, उसकी संख्या एकदम इसी कारण से गिरी है। तो ऐसा एक मल्टी डायमेंशनल टास्क हम लोग करने का सोच रहे हैं।
सर।